Thor love and thunder. इस सीक्वल में काफ़ी सारे कैरेक्टर्स मिस्टीरियस हैं। तो आपको क्या लगता है मिस थोर का रोल किसने किया होगा? मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। मूवी की स्टोरी काफ़ी सारे सीन्स पर बेस्ड है तो इसका मेन कोर बता पाना थोड़ा मुश्किल है। नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका फिर से स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पर। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Thor love and thunder movie की और उसमें ऐड होने वाले मिस्टीरियस कैरेक्टर्स की भी। Initially Thor Guardian Galaxy team के साथ होता है, जैसे हमने एंड वॉर में देखा था। क्रिश्चियन बेल ने इस मूवी को और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाया है। वो इस मूवी में एक विलन का रोल कर रहे हैं, जो कि एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर साबित हुआ है इस मूवी के लिए। गोर, जो कि गॉड बुचर होता है। मूवी की स्टोरी उतनी स्ट्रॉन्ग नहीं लगी बाकी सीक्वल्स के मुकाबले। इस सीक्वल में थोर आपको कॉमेडी करते हुए भी मिलेंगे। और जो सबसे ज़्यादा अनएक्सपेक्टिंग कैरेक्टर था वो था मिस थोर का, जिसका रोल किया है जेन ने। जी हाँ, वही जेन जो फर्स्ट सीक्वल में थी। थोर का टूटा हुआ हैमर दोबारा जॉइंट होकर जेन को मिस थोर बना देता है और फाइनली थोर और जेन मिलकर गोर को रोकते हैं। आपको इस मूवी का कंसेप्ट कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आपको यह मूवी ज़रूर देखनी चाहिए। मेरे ख्याल से इस मूवी की रेटिंग 6.5 होनी चाहिए। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thor love and thunder. इस।